हेलो फ्रेंज वेल्कम टू माई चैनल मैं आपका स्वागत करती हूं मेरी चैनल में लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए तो फ्रेंज आज का हमारा टॉपिक है बर्क देंसिटी ओफ कंसक्शन मटेरियल जो बर्क देंसिटी होता है सबसे पहले हम देखे गें बाशनलों सब्सक्राइबल का डेंसिटी देखे ए मतलब सिमेंट आइन सेंट वाट रहे इलिगेट से हर एक चीजिस देखे लिए कि किटना होता है है themes स्बस्श्वह का शेक्वलमोगा देखता है कि गुफ देंसिटी होता क्या है भउकि दे मतला हमारा material का जो weight है वो partially compacted होता है and unit volume और हाँ bulk density को हम row से present करते हैं इसका denote करते हैं इस डिनोटेड इस डिनोटेड बाइ रो इसे रो से हम रिप्रेजन करते हैं हम लोग रो का फॉर्मिला देखेगा है अदल लोग डेंसिटी का फॉर्मिला क्या है इसको फॉर्मिला है row is equals to m upon v m हमारा mass and v हमारा volume इसका SI unit है कि एसा unit is केजी पर मिटर क्यूब हमारा जो डेंसिटी रहता है वह हमारा केजी पर मिटर क्यूब में रहता है केजी पर मिटर क्यूब तो अब हम लोग construction material का density देखते हैं एक एक करके जैसे कि cement है, sand है, aggregates है, water है, steel है, concrete है, bricks है तो हर एक का हम लोग density देखे गए, एक एक कर गए, तो first है हमारा cement, हमारा cement का density होता है 1440 kg per मिटर क्यूब, 41 मिटर, 41 मिटर क्यूब, ओके next है हमारा sand, sand का density होता है, 1440, 21600 kg पर मिटर क्यूब next है हमारा aggregates, जो खड़ी रहता है, aggregates, उसका density है 16002, 1800 kg पर मिटर क्यूब, aggregates का हमारा bulk density है, 1600 तो 1800 kg पर मिटर क्यूब next है हमारा water, water का density रहता है हमारा, 1000 kg पर मिटर क्यूब next है हमारा steel, steel का density तो आपको पता ही रहेगा steel का density रहता है, 7850 kg पर मिटर क्यूब हमारा unit है, हमारा bulk density का unit रहता है, हमेशा kg पर मिटर क्यूब में next है concrete, concrete का है, 2500 kg पर मिटर क्यूब and last brick, brick का रहता है, brick का bulk density रहता है, 1500 तो 1800 kg पर मिटर क्यूब तो यह था हमारा bulk density of construction material तो bulk density क्या होता है, उसका formulas क्या है, उसका unit क्या है, उसको कैसे represent करते हैं और construction material का each, मतलब cement, sand, aggregates, etc, उसका density क्या-क्या है, तो आज हम लोग ने यह देखा, तो thank you दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज लाइक किजिए, शेयर किजिए and subscribe करना ना बुलिए